हेलो, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हाउ टू अपलोड यूट्यूब वीडियोज ओन यूर फेस्बुक पेज फेस्बुक पेज के उपर यूट्यूब की वीडियोज को कैसे अपलोड करें देखे अगर आपको नहीं पता है तो आपको बता दूँ फेस्बुक इंडिया ने भी फेस्बुक एड मोनेटाइज़ेशन इनेबल कर दिया है और अगर आप अपने फेस्बुक के पेज के उपर यूट्यूब की वीडियोज को अपलोड करेंगे और उसके बाद आपकी वीडियोज पे वीडियोज आएंगे तो उसके लिए आपके पास एक फेस्बुक का पेज होना चाहिए और फेस्बुक का पेज होना बहुत जरूरी है तो मैं आपको लेचलता हूँ अपने फेस्बुक के पेज के उपर देखें मेरा यह Facebook का page है जो मैंने बना रखे अपने blog के लिए और अपने YouTube के लिए मैं यहाँ पे blog के रिगार्डिंग और YouTube के रिगार्डिंग अपनी जो updates है वहाँ पे regularly डालता रहता हूं तो please आप भी इस page को follow कर लीजिए इस page को like कर लीजिए आपको यहाँ पे blogging के रिगार्डिंग और SEO के रिगार्डिंग टेक रिगार्डिंग अप्डेट्स मिल जाएगी तो Facebook के page पे आने के बाद आपको सामने हाँ यह जो जापने मेरा cursor move कर रहा है अप्रोड करनी है जो अपने YouTube पे अप्रोड की थी आपको अगर वही वीडियो करनी है और जो भी आपने वीडियो रिकोड करके रखी हुए Facebook के page पे page पे अप्रोड करने के लिए तो आपको वह चूज करनी है तो मैंने आप वीडियो चूज करी है keyword research tutorial for beginner bloggers जी हाँ मैंने एक वीडियो बनाए थी how to do keyword research for free for beginner bloggers तो यह मैंने चूज कर लिया है वीडियो यह वीडियो आप YouTube पे बिजा के देख सकते है ठीक है तो यह वीडियो चूज करने के बाद अब बात आती है कि उसका जो Facebook वीडियो का टाइटल है वो क्या ले और क्या चूज क करे तो आप उसके लिए अपने YouTube के पेज पर जा सकते है YouTube चैनल पर जा सकते है और वही वीडियो सेलेक्ट कर सकते है जो आपने पर Facebook के पेज़ पर अपलोड करने की सोची है तो आपको यहां पर जाना है और इसका जो वीडियो का टाइटल है वो कोपी कर लेना है अगर बाद आपके सामने exactly वह टाइटल आ जाएगा अब बात आती है how to write the description for facebook videos facebook videos के लिए description कैसे लिखे तो आपको दुबारा से अपनी youtube की जो video है उस पे जाना है और उसका जो description है वो आपको को भी करके अपने video में paste कर देना है और अगर आपको यह description नहीं रखना है तो आप अपनी मर्जी से भी महाँ पर manually type करके लिख सकते है facebook के page के उपर तो इसके facebook के page दुबारा से जाते है और यह title जो description है वो हम copy paste कर देते है ठीक है यह देखिए आपके समने exactly ऐसे का ऐसे ही आ चुका है और अगर आप इसमें कुछ और लिखना चाहते है तो आप यहाँ पर जाके नीची लिख भी सकते है देखिए मैंने यहाँ पर थोड़ा को भी subscribe कर लेजिए क्योंकि मैं यहाँ पर ऐसी informative वीडियो लाता रहे तो हम blogging के regarding SEO के regarding tech news के regarding और साथी साथ social media के जो अपडेट्स है YouTube के अपडेट्स Instagram के अपडेट्स उनके रिखारें ठीक है तो आपके अपने description में जाके कुछ भी add on कर सकते है यह मैंने आपे add कर लिया है अब बात आती है how to write the tags for facebook videos facebook video के लिए tags कैसे डाले और कैसे लिखें तो आप अगर आपने YouTube के जो tags है उनको भी यहाँ पर use कर सकते है नहीं तो आप manually type भी कर सकते है वो कैसे करना होगा आपको देखे सबसे पहले इसमें tags के उपर click करना है और आपको hashtag पहले लगाना पड़े आपको hash लगाएंगे उसके बाद अपना main keyword जो है वह आप यहाँ पर लिख सकते हैं hash लिखा hash लिखने के बाद आपको main keyword जो है वो without space लिखना है ठीक है कोई भी space नहीं आना चाहिए hash के बाद उसके बाद आपको दूसरा keyword जिसे है मेरा यहाँ पर मैंने search engine optimization के बारे में लि और facebook के views के बारे में अगर मैं आपको बताऊं facebook के views अगर एक minute तक आपकी video किसी ने देखी तभी आपका जो view है वो count होगा अगर आपकी video किसी ने एक minute से पहले 59 second पर बंद कर दी तो वो count है वो count नहीं होगा और अगर आपको facebook page के ओपर monetization को enable करना है तो आपके page पे 30,000 minute का watch time होना चाहिए मतलब वही कि एक minute तक video देखनी चाहिए अब बात आते है how to choose the thumbnail for facebook video तो आपको thumbnail वाले option पर click करना है आपने देखा जैसे अब आपको दिख रहा है thumbnail पर click करने के बाद आपको add image पर करना है और add image पर आप वही thumbnail ले सकते है जो आपने YouTube की video के लिए choose की थी और अगर आप को यह पसंद नहीं है तो आप दूसरे भी ले सकते है ठीक है या देखिए यहां पर थमनिला चुकिए आप दुबारा से वीडियो वाले option में गए वीडियो वाले option में जाने का आपको नीची option दिख जाएंगे subtitles का आप subtitles भी दे सकते है और आप यहां पर कुछ labels भी डाल सकते है देखिए labels वो चीज है जो आप ही अपनी वीडियो को ढूंड पाएंगे यह viewers के लिए नहीं है सिर्फ creators के लिए है मतलब आपके लिए ही है यहां पर left hand में दिख जाएगा कि labels वो चीज है जो आप खुद अपनी वीडियो को find कर सकते है अपने page बे तो यहा आपको क्लिक करना है इस वाले button पर क्लिक करने के बाद आपके समने publish का option आ जाएगा देखिए आप इस time publish कर सकते है अगर आपको नहीं करने तो आप इसको time schedule कर सकते है कि मेरे को कल upload करनी है 11 बजी तो आप time भी schedule कर सकते है और date भी कर सकते है तो मैं publish पिचाता हूं और इसको publish करके दिखा देता हूं देखिए मैंने publish पे click करा और publish पे click करने के तुरंद बाद ही आपके सामने जो है ये वाले interface करके आ जाएगा और जब तक ये वीडियो upload होती है देखिए वीडियो upload होने का जो time हूँ आपकी वीडियो की length पर depend करता है अगर आपकी वीडियो कर सकते हैं अपने मर्जी का कोडिंग तो आपको यहां पर जब तक यह पूरा process होता है वेट करना पड़ेगा और वेट करने के तुरंद बात आपके सामने notification आ जाएगी जैसे ही आपकी Facebook की वीडियो upload हो जाएगी देखिए मेरे पास भी notification आ चुकी है Facebook की अब हम जाते है द पूरी जो थमने लावस के उपर प्ले बटन का निशान आएगा और इस पर दबाते ही आपकी Facebook वीडियो प्ले हो जाएगी इसके साथ जाता आप इसको बड़ी स्क्रीन में भी करके देख सकते हैं देखिए मैं आप करता हूँ चूज करता हूँ पूरी बड़ी स्क्रीन को प्ले के आज आएगी जैसे YouTube पर आती है सबसे बढ़िया बात क्या है Facebook वीडियो की आपके समने जो अपनेक्स का जो ओक्षन आ रहा है उसमें सिर्फ आपकी ही वीडियो दिखाई देगी क्योंकि यह आपका पेज है यहां पर किसी और की वीडियो स्टेट में नहीं आएग इसको प्लीज कमेंट करके बताएगे कैसे आपको यह लगा पूरे टुटोरियल और आपको Facebook आड मोनेटाशन इनेमल होगा नहीं होगा आप यह बता सकते हैं ठीक है तो सब्सक्राइब मैं चैनल फॉर मोर वीडियो थैंक्यू सो मच पर वाचिंग दिस वीडियो प्लीज स सब्सक्राइब मैं चैनल